नमस्कार, UPPSC Daily News के करंट सेशन वीडियो में आप सभी लोग का स्वागत है। इस वीडियो में रसिया और यूक्रेन के बीच में आजकल विवाद चल रहा है, उस विवाद को लेकर के आप सभी लोग को सारी चीज़ें क्लियर करके इस वीडियो में बताई जाएंगी। क्या है, क्यों हो रहा है यह विवाद और रसिया क्या चाहता है, यूक्रेन क्या चाहता है, क्या चीज़ें हो रही हैं, सारे मैटर को हम आप सभी लोगों के सामने रख के डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप सभी लोगों को बता दें कि यूरोप के पार्ट में ये ही दोनों तीनों देश हैं। बेलारूस के साथ में अभी रसिया हाल ताज में ही अपना युद्धाभ्यास शुरू कर रहा है। खबरें हैं कि बेलारूस के जरिए ही यूक्रेन पर यह हमला करने की भी ऐसी प्लानिंग चल रही है। लेकिन हम आपसे बात करेंगे कि बेलारूस और बेलारूस, रसिया और यूक्रेन, इन सभी चीज़ों को लेकर के हम आपको फैक्ट बताना चाहेंगे कि क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों इन दोनों के बीच में तनाव है, इससे किसका फ़ायदा है, क्या है, भारत की इसमें क्या साझेदारी होने वाली है, अमेरिका को लेकर के क्या चीज़ें हैं। तो चलिए देखते हैं, हम आप सभी लोगों को बताते हैं। रूस और यूक्रेन के विवाद की क्या है असली वजह, क्यों नाटो में शामिल होना चाहता है यूक्रेन और इससे क्या नुकसान होगा रसिया को, आइए जानते हैं। रूस चाहता है कि यूक्रेन में नाटो देश पैठ न बना सके। नाटो देश यूक्रेन को पश्चिमी देशों का सैन्य अड्डा बनाते जा रहे हैं, जिसको लेकर के हम आपको बता दें, अगर अगर इसकी कुछ फैक्ट की बात कर लें तो फैक्ट इसमें है कि रसिया और यूक्रेन के बीच जारी विवाद खत्म होता नज़र नहीं आ रहा है। यूक्रेन की सीमाओं पर तकरीबन एक लाख पच्चीस हज़ार रूसी सेना के जवान खड़े हैं। हालांकि ये जो रूसी सेना के जवान हैं ये बेलारूस के साथ में युद्धाभ्यास में ही लगे हुए हैं। बात कर लेते हैं, स्थिति इतनी गंभीर है कि नाटो देश और रूसी सेना के बीच कभी भी युद्ध शुरू हो सकता है। आगे हम सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, आपको एक एक पॉइंट बताएंगे कि क्यों कारण है, क्या रीज़न है, सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। तो जो भी चैनल पर नया आ रहा हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप सभी लोग को महत्वपूर्ण अपडेट मिलती रहे। विवाद यह है कि यूक्रेन उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी नाटो का सदस्य देश बनना चाहता है। मैटर है और रूस इसका विरोध कर रहा है। रूस के विरोध करने का मुख्य कारण सिर्फ यही होगा क्योंकि नाट यूक्रेन के अलावा भी कुछ अन्य दो और देश हैं जो रूस के आसपास हैं, वो नाटो के सदस्य हो चुके हैं। अगर इसमें यूक्रेन भी इसका सदस्य बनता है तो रूस के लिए एक ये अच्छा संकेत नहीं होगा। इसलिए रूस ये चाहता है कि यूक्रेन नाटो का सदस्य ना बन पाए। नाटो अमेरिका और पश्चिमी देशों के बीच एक सैन्य गठबंधन है, इसलिए रूस नहीं चाहता है कि उसका पड़ोसी देश नाटो का मित्र बने। नाटो देशों पर ठने इस पूरे विवाद ने कई एक नई युद्ध की संभावना को जन्म दिया है, जिसमें एक से ज़्यादा देश भाग ले सकते हैं। रूस ने यूक्रेन से लगी 450 किलोमीटर लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर अपने एक लाख पच्चीस हजार सैनिकों को तैनात किया है। हालांकि मैंने पहले ही बता दिया था कि ये बेलारूस के साथ युद्धाभ्यास की तैयारी के लिए ये सैनिक लगे गए हैं, लेकिन ऐसा अंदेशा भी जताया जा रहा है कि बेलारूस के जरिए यूक्रेन पर ये रूस हमला भी करवा सकता है। रूस ने काला सागर में अपने युद्धपोत भी तैनात किए हैं जो खतरनाक मिसाइलों से भी लैस हैं। 2014 में रूस ने यूक्रेन में एक महत्वपूर्ण बंदरगाह क्षेत्रीय क्रीमिया, ध्यान दीजिएगा, एक महत्वपूर्ण बंदरगाह है क्षेत्र क्रीमिया, क्षेत्र क्रीमिया पर कब्जा कर लिया था और तब से संघर्ष अब कभी खत्म नहीं हुआ है। रूस ने यूक्रेन की सीमा पर ड्रोन भी तैनात किए हैं जो पलक झपकते ही किसी भी सैन्य अड्डे को तबाह कर सकती है। रूस ने यूक्रेन को चारों तरफ से घेर लिया है। रूस यूक्रेन संघर्ष ने दुनिया को दो गुटों में बांट दिया है। एक तरफ रूस है जिसे चीन जैसे देशों का समर्थन प्राप्त है और दूसरी तरफ यूक्रेन है जिसे अमेरिका, ब्रिटेन और अन्य नाटो देशों जैसे समर्थन मिल रहा है। इसमें जानेंगे कि रूस क्यों नहीं चाहता है कि यूक्रेन नाटो देश में शामिल हो। सबसे पहला कारण मैंने आप सभी लोगों को बता दिया था कि रूस क्यों नहीं चाहता है। आइए इसको डिटेल में समझ लेते हैं। नाटो एक सैन्य समूह है जिसमें अमेरिका, कनाडा, ब्रिटेन और फ्रांस जैसे 30 देश शामिल हैं। अब रूस के सामने चुनौती यह है कि उसके कुछ पड़ोसी देश पहले ही नाटो में शामिल हो चुके हैं। इसमें एस्टोनिया और लातविया जैसे देश हैं, जो दो देश और हैं जो शामिल हो चुके हैं, जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने आप लोगों को बता दिया था, जो पहले सोवियत संघ का हिस्सा थे। अब अगर यूक्रेन भी नाटो का हिस्सा बन गया तो रूस हर तरफ से अपने दुश्मन देशों से घिर जाएगा और अमेरिका जैसे देश उस पर हावी हो जाएंगे। तो अमेरिका का क्या फ़ायदा है इसमें, ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई। और रूस क्यों नहीं चाहता है कि यूक्रेन उसका पार्ट बन पाए, क्योंकि पहले से ही दो देश एस्टोनिया और लातविया दोनों देश इसके पार्ट हो चुके हैं। अगर यूक्रेन नाटो का सदस्य बन जाता है और रूस भविष्य में उस पर हमला करता है तो समझौते के तहत इस समूह के सभी 30 देश इसे अपने खिलाफ हमला मानेंगे और यूक्रेन की सैन्य सहायता भी करेंगे। रूसी क्रांति के नायक व्लादिमीर लेनिन ने एक बार कहा था कि यूक्रेन को खोना रूस के लिए एक शरीर से अपना सिर काट देने जैसा होगा। यही वजह है कि रूस नाटो में यूक्रेन के प्रवेश का विरोध कर रहा है। यूक्रेन रूस की पश्चिमी सीमा पर स्थित है। जब 1939 से 1945 तक चले द्वितीय युद्ध के दौरान रूस पर हमला किया गया तो यूक्रेन एकमात्र ऐसा क्षेत्र था जहां से रूस ने अपनी सीमा की रक्षा की थी। अब अगर यूक्रेन नाटो देश के साथ चला गया तो रूस की राजधानी मास्को पश्चिम से सिर्फ 640 किलोमीटर दूर होगी। फिलहाल यह दूरी करीब 1600 किलोमीटर की है।
अब हम बात करेंगे इसमें यूक्रेन नाटो में क्यों शामिल होना चाहता है। यूक्रेन नाटो में क्यों शामिल होना चाहता है? देखिए, मोटा मोटा हमने इसका जो फैक्ट बनता है उसको आपको एक ही लाइन में बता दिया था कि सिंपल सी बात है कि यूक्रेन नाटो में शामिल होना चाहेगा इसलिए क्योंकि उसको अन्य तीस देशों के समर्थन प्राप्त होंगे। रसिया नहीं चाहता है कि यूक्रेन शामिल हो, अन्यथा वो काफ़ी अपने विरोधी देशों के साथ में घिर जाएगा, जिससे उसको काफ़ी नुकसान होने की आशंका होगी। लेकिन फैक्ट हम आप सभी लोग से इसलिए डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि इसमें कई पॉइंट हैं, जैसे ऊपर हमने डिस्कस किया आप सभी लोगों से कि यूक्रेन को क्यों नहीं चाहता है रूस नाटो का सदस्य बनने के लिए, तो उसमें हमने कई पॉइंट आपसे डिस्कस किए, जैसे 1939, 1945 कुछ दूरियाँ हैं जो दूरियों को हमने आप सभी लोगों को साझा किया। साथ में आइए देखते हैं यूक्रेन नाटो में क्यों शामिल होना चाहता है। यूक्रेन के नाटो देश में शामिल होने की वजह सौ साल पुरानी है, जब अलग देश का अस्तित्व भी नहीं था। 1917 से पहले रूस और यूक्रेन रूसी साम्राज्य का हिस्सा थे। 1917 में रूसी क्रांति के बाद यह साम्राज्य बिखर गया और यूक्रेन ने खुद को एक स्वतंत्र देश घोषित कर दिया। हालाँकि यूक्रेन मुश्किल से तीन साल तक स्वतंत्र रहा और 1920 में यह सोवियत संघ में शामिल हो गया। यूक्रेन के लोग हमेशा से खुद को स्वतंत्र देश मानते रहे। 1991 में जब सोवियत संघ का विघटन हुआ तो यूक्रेन सहित 15 नए देशों का गठन हुआ। सही मायने में यूक्रेन को साल 1991 में आज़ादी मिली। हालाँकि यूक्रेन शुरू से ही समझता है कि वह रूस से कभी भी अपने दम पर मुकाबला नहीं कर सकता है और इसलिए वह एक ऐसे सैन्य संगठन में शामिल होना चाहता है जो उसकी आज़ादी को महफूज रख सके। नाटो से बेहतर संगठन कोई और नहीं है जो यूक्रेन की रक्षा कर सके। यूक्रेन के पास न तो रूस जैसी बड़ी सेना है और न ही आधुनिक हथियार। यूक्रेन में 1.1 मिलियन सैनिक हैं, जबकि रूस के पास 2.9 मिलियन सैनिक हैं। यूक्रेन के पास अट्ठानवे लड़ाकू विमान है, रूस के पास करीब 1500 लड़ाकू विमान हैं। रूस के पास यूक्रेन की तुलना में अधिक हमलावर हेलीकॉप्टर, टैंक और बख्तरबंद वाहन भी हैं। अब हम जान लेते हैं कि विवाद का असली विलेन कौन है। देखते हैं, देखिए विवाद का जो असली विलेन है वो कौन है। रूस और यूक्रेन के विवाद में अमेरिका की अहम भूमिका है। अमेरिका ने अपने 3000 सैनिकों को यूक्रेन की मदद के लिए भेजा है और उनकी तरफ से यह आश्वासन दिया गया है कि वे यूक्रेन की मदद के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। सच्चाई यह है कि मौजूदा अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन यूक्रेन का इस्तेमाल सिर्फ अपनी छवि मजबूत करने के लिए कर रहे हैं। पिछले साल अमेरिका को अफगानिस्तान से अपनी सेना वापस बुलानी पड़ी थी। इसके अलावा ईरान में अमेरिका कुछ हासिल नहीं कर पाया और तमाम प्रतिबंधों के बावजूद उत्तर कोरिया लगातार मिसाइल परीक्षण भी कर रहा है। इन घटनाओं ने अमेरिका की सुपर पावर इमेज को नुकसान पहुंचाया है। यही वजह है कि जो बाइडेन यूक्रेन रूस विवाद के साथ इसकी भरपाई करना चाहते हैं।
अमेरिका के अलावा ब्रिटेन और फ्रांस जैसे देशों ने भी यूक्रेन का समर्थन किया है। इन देशों का समर्थन कब तक चलेगा, यह एक बड़ा सवाल है, क्योंकि यूरोप देश अपनी गैस की एक तिहाई जरूरत के लिए रूस पर निर्भर है। अब अगर रूस इस गैस की आपूर्ति बंद कर देता है तो इन देशों में भयानक पावर क्राइसिस हो सकती है। भारत की स्थिति को जानेंगे कि इस विवाद में किसके साथ भारत इस समय खड़ा होता नजर आ रहा है। रूस यूक्रेन के विवाद में भारत की स्थिति भी बहुत महत्वपूर्ण है। रूस और अमेरिका दोनों भारत के लिए महत्वपूर्ण है। भारत अभी भी अपने पचपन फीसदी हथियार रूस से ही खरीदता है, जबकि अमेरिका के साथ भारत के संबंध पिछले दस वर्षों में काफ़ी मजबूत हुए हैं। जिस देश में यूक्रेन ने सबसे पहले फरवरी 1993 में एशिया में अपना दूतावास खोला, वह भारत था। तब से भारत और यूक्रेन के बीच व्यापारिक रणनीति और राजनयिक संबंध मजबूत हुए हैं। यानी भारत इनमें से किसी भी देश को परेशान करने का जोखिम नहीं उठा सकता। रूस ने अब तक भारत चीन सीमा विवाद पर तटस्थ रुख अपनाया है। अगर भारत यूक्रेन का समर्थन करता है तो वह कूटनीतिक रूप से रूस को चीन के पक्ष में ले जाएगा। शायद यही कारण है कि हाल ही में जब अमेरिका सहित दस देश संयुक्त राष्ट्र में यूक्रेन पर एक प्रस्ताव लेकर आए, भारत ने किसी के पक्ष में मतदान नहीं किया। भारत के लिए चिंता की बात यह भी है कि इस समय यूक्रेन में करीब बीस हजार भारतीय फंसे हुए हैं। सबसे बड़ी चिंता की बात भारत के लिए यही है कि बीस हजार भारतीय फंसे हुए हैं, जिन जिनमें से अट्ठारह हजार मेडिकल के छात्र हैं। आज के ही डेट में यानी बीस फरवरी को ही भारत की तरफ से घोषणा किया गया है कि जितने भी छात्र हैं उन्हें जल्द से जल्द अपने देश में बुलाने का एक नोटिस जारी किया गया है। यूक्रेन और रूस यूक्रेन और रूस के रिश्ते को समझना बहुत मुश्किल है। यूक्रेन के लोग स्वतंत्र रहना चाहते हैं, लेकिन पूर्वी यूक्रेन के लोग की मांग है कि यूक्रेन को रूस के प्रति वफादार रहना चाहिए। यूक्रेन की राजनीति में नेता दो गुटों में बटे हुए हैं। एक दल खुले तौर पर रूस का समर्थन करता है और दूसरा दल पश्चिमी देशों का समर्थन करता है। यही वजह है कि आज यूक्रेन दुनिया की बड़ी ताकतों के बीच फंसा हुआ है। तो उम्मीद करते हैं ये जो कारण है रूस और यूक्रेन का विवाद आप सभी लोग को अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। ऐसे ही टॉपिक पे हम आप सभी लोगों के लिए वीडियो लाते रहेंगे। तो जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।